So the question we have is calculate the area of the designed region in the figure common between the two quadrants of a circle of radius 8 centimeter. तो बहुत ही एक सिंपल क्वेश्चन है। सिंपल क्यों है? क्योंकि ये दिखने में एक डिफ़िकल्ट सा डायग्राम लग रहा है। इसे हम थोड़ा सा अपने अकॉर्डिंग चेंज कर लेते हैं। लाइक like आपको दिखा ये डायग्राम लाइक दिस, एंड ये आपकी दूसरी लाइन हो जाएगी इसी अकॉर्डिंग लाइक दिस। और अब अगर आप यहाँ पर देखें तो ये वाला जो एरिया है आपका, दैट इज़ ये वाला एरिया, ये वाला एरिया आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर आप थोड़ी देर के लिए नीचे वाले एरिया को छोड़ दें तो ये वाला एरिया हम इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं और करते भी आ रहे हैं। कैसे? लाइक like, अगर आप ये भूल जाएं कि यहाँ पर कोई एरिया भी है, क्योंकि ये दोनों एरिया बराबर हैं, आप एक कैलकुलेट करके फिर टू से मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं। लाइक like, यहाँ पर कोई एरिया है, आपने उसे रब कर दिया कुछ इस तरह से। अब हम इसका बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे, हम बस जो एरिया हम कैलकुलेट करेंगे उसकी फिर टू में मल्टीप्लिकेशन कर देंगे। तो क्या आप ये रेड वाला शेडेड एरिया नहीं कैलकुलेट कर सकते? ऑफ कोर्स कर सकते हैं, ये एक सेगमेंट है, लेकिन सेगमेंट किसका है? एक पूरे एक सर्कल का। और एरिया ऑफ सेगमेंट आपको पता है क्या होता है? That is area of segment जो होता है वो इक्वल होता है थीटा अपॉन 360, यानी कि जो सेक्टर होता है उसका area theta upon 360 multiplied by pi r square, ये तो सेक्टर का एरिया है, minus area of triangle. Triangle यहाँ पर होगा आपका A D C, A D C. तो इस टाइप से आपका ये कैलकुलेट हो जाएगा। अब चेक कर लेते हैं आपको क्या क्या पता है क्या क्या नहीं पता। फॉर्मूले में से पूरे को लिख लेते हैं। तो theta upon 360 multiplied by pi r square minus next that is half base into height. तो अगर आप यहाँ पर देखें आपको थीटा पता है 90 डिग्री है, पाई की वैल्यू यहाँ पर आपको पता ही होगी। नेक्स्ट आर रेडियस अगर आप देखें तो इस सर्कल का रेडियस 8 है। नेक्स्ट इसके बाद बेस अगर देखें ट्रायंगल में तो वो बेस भी 8 है, और हाइट अगर देखें तो हाइट भी 8 है। तो एक तरह से आपको सब आ, सभी चीज़ें यहाँ पर पता है। आप एक सेक्टर सेगमेंट का एरिया कैलकुलेट करें, उसमें 2 की मल्टीप्लिकेशन कर देंगे हम, तो जो डिज़ाइन था उसका एरिया यहाँ से कैलकुलेट होके आ जाएगा। तो हमारे पास अब आएगा, लाइक हम लिख देते हैं सारी वैल्यूज़ को। तो ये 90 अपॉन थ्री सिक्सटी हो जाएगा one upon four multiplied by twenty two upon seven multiplied by eight square minus one upon two multiplied by eight square. तो अब हम यहाँ से वन अपॉन टू और we can say eight square को ही ले लेते हैं कॉमन, वरना हम यहाँ पर one upon two multiplied by eight square भी कॉमन ले सकते हैं। तो one upon two multiplied by eight square ही कॉमन ले लेते हैं। तो यहाँ तो हमारा बचेगा one upon two multiplied by twenty two upon seven और एट स्क्वायर हमने कॉमन ले लिया है और वन अपॉन फोर को हमने कुछ इस तरह से लिख दिया था, लाइक वन अपॉन फोर को हमने लिख दिया था that is one upon two multiplied by one upon two. इसलिए हमने एक तो ये कॉमन ले लिया, एक ये कॉमन ले लिया। अंदर क्या बचा, one upon two multiplied by twenty two by seven. Next minus one, क्योंकि इसमें से तो सब कुछ ही कॉमन आ चुका है, तो ये हमारे पास आ जाएगा। तो एट का square sixty four divided by two thirty two. Next twenty two divided by fourteen minus one, और ये हमारे पास आएगा like thirty two, twenty two minus fourteen divided by fourteen, that is equal to thirty two multiplied by eight divided by fourteen. और इसकी मल्टीप्लिकेशन फ़िलहाल टू में भी होनी है, क्योंकि ये तो हमने एक शेडेड रीजन का एरिया कैलकुलेट करा है, तो इसकी मल्टीप्लिकेशन अगर हम टू में कर देंगे तो एरिया ऑफ डिज़ाइन हमारे पास आ जाएगा that is two multiplied by thirty two multiplied by eight whole divided by fourteen. तो थोड़ी सी कट कर लेते हैं इसे, लाइक ये आ जाएगा हमारे पास सेवन, तो thirty two multiplied by eight divided by seven हमारे पास यहाँ पर एरिया आएगा, जिसे हम लिख सकते हैं लाइक इसे थोड़ी सी कैलकुलेशन कर लेंगे हम यहाँ पर। थर्टी टू मल्टीप्लाइड बाय एट हमारे पास आ जाएगा टू फिफ्टी सिक्स डिवाइडेड बाय यहाँ पर है, ये डिवाइड हो रहा है एक्चुअली में सेवन से, तो डिवाइडेड बाय सेवन, तो ये हमारे पास आएगा thirty six point five seven और इसे हम लिख देंगे thirty six point five seven centimetre square, यानी कि वो जो बीच में डिज़ाइन है उसका ये एरिया हमारा कैलकुलेट होके आ जाएगा।